Hey guys, hello and welcome back to my channel. I'm Kanchi, your flawsome girl, and welcome back to first episode of hashtag Sunday skincare routine. So so, ये वीडियो जो है वो फर्स्ट वीडियो होने वाला है of the Sunday skin care routine. इसमें हम एवरी संडे एक स्किन केयर रूटीन के बारे में बात करेंगे। सो आई होप आप लोग ये सीरीज़ को एंजॉय करोगे। मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि इस सीरीज़ के रिलेटेड मैं जो भी वीडियोस डालती रहूँ उसका अपडेट आपको रेगुलरली मिलता रहे। इसलिए बेल आइकन को भी प्रेस कर देना and be a part of this family. I would love to have you all here. क्योंकि ये हमारा पहला एपिसोड है of the hashtag Sunday skin care, मैं चाहती थी कि मैं कोई ऐसा वीडियो लाऊं जो हर किसी के काम आ सके, बिकॉज सब हर किसी का स्किन एकदम डिफरेंट होता है। किसी का dry, oily, then we have combination skin, also किसी को एक्ने प्रोन स्किन होता है, किसी का स्किन बहुत सेंसिटिव होता है। बट आज का जो हमारा DIY है वो एवरी स्किन के लिए कॉमन होगा। सो, चाहे आपका स्किन किसी भी तरह को हो, आप इसे ज़रूर यूज़ कर सकते हैं एंड आपको इसका इक्वल बेनिफिट एंड रिजल्ट्स मिलेगा। ना I am sure majority of girls को पता होगा कि how irritating threading and waxing is. हमें सिर्फ उस टाइम पर पेन नहीं होता है, इनफैक्ट उसके बाद भी कुछ समय तक हमारी स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेटेड होती है। हम ठीक तरह से कोई लोशन नहीं लगा सकते, ना ही uh, अपनी स्किन पर ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं बिकॉज स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेटेड स्टेट में होती है। सो, इसीलिए आज के वीडियो में मैंने आपके लिए लाया है DIY cucumber gel. तो आज का जो हमारा कुकुम्बर DIY gel है वो आपकी स्किन की इरिटेशन को कंट्रोल करेगा, शेविंग के एंड थ्रेडिंग के जो आफ्टर एडवर्स आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं, developing small bumps and normal redness and irritation, उसे कंट्रोल uh, करने में मदद करेगा। Third, it will give you all a very natural glow and keep your skin hydrated. And before proceeding to the steps of making the DIY gel, मैं बता दूं कि ये DIY gel both boys and girls दोनों भी यूज़ कर सकते हैं। Suit both the type of skins of boys as well as girls. So definitely try this one and without further talking let's begin.
So so, यहाँ पर हम हमारा मेन इंग्रेडिएंट ले रहे हैं जो कि है कुकुम्बर। हमें एक फ्रेश कुकुम्बर लेना है। सेकेंड इंग्रेडिएंट है हमारा विटामिन ई का कैप्सूल्स। मेक श्योर कि आप मेडिकल स्टोर से ही विटामिन ई का कैप्सूल लें। थर्ड है हमारा एलोवेरा जेल। यहाँ पर मैंने पतंजलि का एलोवेरा जेल लिया है। फॉर द फर्स्ट स्टेप आपको आपके कुकुम्बर को अच्छी तरह से ग्रेट करके ले लेना है। यहाँ पर आ, मैंने इसे एक बाउल में स्टोर किया है फॉर द टाइम बीइंग। उसके बाद मैं ले लूँगी एक छोटा सा डिब्बा जिसमें मैं इसके जूस को सेपरेट करके स्टोर करूँगी। सो, यहाँ पर मैं एक छन्नी की मदद से आ, हल्के हाथों से जो भी मैंने ग्रेट किया हुआ कुकुम्बर है इसे छन्नी में रख के बहुत ही हल्के हाथों से प्रेस कर रही हूँ ताकि जो जूस है वो सेपरेट हो जाए एंड अकॉर्डिंगली मुझे जितना नीड होगा, बिकॉज़ मैं इसे फोर डेज़ तक स्टोर करने वाली हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने लिया है। वैसे this is a half cucumber, but आप देख सकते हो कि जूस कितना ज़्यादा निकल रहा है।
इसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें अपना एलोवेरा जेल। आप जितना ज़्यादा एलोवेरा जेल डालोगे आपकी कंसिस्टेंसी उसी हिसाब से बनेगी। सो, यहाँ पर मैंने two spoons of aloe vera gel इसमें ऐड किया है। एंड एलोवेरा जेल डालकर आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है बिकॉज़ एलोवेरा जेल थोड़ा सा थिक होता है, इसलिए आपको मिक्स करना है बहुत ही अच्छी तरह से। मैंने यहाँ पर इसे और छोटे कंटेनर में ले लिया है because vitamin E capsule add करने से पहले आ, मुझे इसका क्वान्टिटी तय करना था। सो ये छोटा कंटेनर में I think so two vitamin E के कैप्सूल्स इनाफ होंगे। सो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ विटामिन ई कैप्सूल को आपको पीछे से बस हल्का सा पुश करना है, पिंच करना है पीछे से, ताकि जितना भी उसके अंदर ऑयल है वो बाहर आ जाए। सो uh, इस तरह से यहाँ पर आपको विटामिन ई कैप्सूल इसमें ऐड करना है। तीनों इंग्रेडिएंट को ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। आप इसे चेक कर सकते हो, ज़्यादा स्टिकी नहीं होगा, इसका कंसिस्टेंसी देख ले। एंड मैं यहाँ पर अपने हाथ पे थोड़ा सा PATCH TEST करके देख रही हूँ कितना ज़्यादा ग्लो दे रहा है मेरे हाथ को ही। सो, इस तरह से छोटी सी डिब्बिया में मैंने इसे स्टोर करने के लिए तैयार कर लिया है। सो, यहाँ पर मैं यूज़ करने वाली हूँ वीट वीट का sensitive touch trimmer on my face. इसके ये स्टेप मैंने बहुत बार अपने बहुत सारे वीडियोस में दिखाया है। ये स्टेप के बाद मैं थोड़ा सा आइसिंग करूँगी on my face and on my eyebrows. जहाँ जहाँ मैंने इसे यूज़ किया है वहाँ पर मैं आइसिंग कर लूँगी अच्छी तरह से। उसके बाद will go on with a DIY cucumber gel. थोड़ा सा डिप करके हल्के हाथों से सबसे पहले मैं इसे अपने अंडर आइज़ में लगा रही हूँ बिकॉज़ बहुत ही ज़्यादा कूलिंग इफेक्ट देता है। So starting with the under eyes, धीरे धीरे करके मैं इसे अपने सारे फेस पे लगाऊंगी ऑन माय आईब्रोज़ एरिया, जहाँ जहाँ पर भी थ्रेडिंग की होगी आपने या जहाँ जहाँ पर आप लोगों ने रेज़र यूज़ किया होगा वहाँ पर आप इसे स्टार्ट कर सकते हो अप्लाई करना with very gentle hand, circular motion में बस इसे लगाते जाओ। चलिए बात कर लेते हैं हर एक इंग्रेडिएंट की। तो सबसे पहले जो कुकुम्बर है, जो कि इसमें हमारा मेन इंग्रेडिएंट है, ये कुकुम्बर में बहुत ही हाई न्यूट्रिएंट्स होते हैं, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज़ होते हैं। ये प्रमोट करता है हाइड्रेशन, एड करता है acne prone skin, also premature ageing जो उसे कंट्रोल करने में मदद करता है, स्वेलिंग, पफीनेस जो हो जाता है हमारे स्पेशली अंडर आइज़ में उसे कंट्रोल करता है। इससे डार्क सर्कल्स भी बहुत हद तक कम होते हैं। एंड सेकेंड जो हमारा विटामिन ई है, ये बहुत ही अच्छा यू नो ऑयल है फॉर आवर स्किन, मॉइस्चराइज करता है स्किन को, सूट करता है इरिटेशन को, सन डैमेज को स्पेशली बहुत हद तक ये कंट्रोल करता है, कम करता है। अगर आप विटामिन ई को टॉपअप करें विथ सनस्क्रीन तो ये बहुत ही अच्छा आपको सन से प्रोटेक्शन देगा, एक बहुत ही अच्छा एस पी एफ का काम करेगा। जो भी रेडनेस आपकी स्किन पे होगी बिकॉज ऑफ थ्रेडिंग, आप जानते हो थ्रेडिंग करने के बाद कितनी हार्श रेडनेस आपकी स्किन पे दिखती है, उसे पूरा काम डाउन करेगा। ये इचीनेस, अगर आपको ज़रा सा भी इचीनेस अपने फेस पे कंट्रोल फील होगा आफ्टर थ्रेडिंग या after using the razor, then उससे भी इचीनेस को ये कंट्रोल करने में मदद करेगा।
Then comes the star which is the aloe vera gel. अब एलोवेरा जेल, जेल के बारे में क्या ही आपको बताऊँ, आप ऑलरेडी जानते हो एलोवेरा जेल, अ, हील करता है सारे घाव अगर आपको कुछ लगे होंगे, वुंड्स को हील करता है, इन्फेक्शन से आपको प्रोटेक्ट करता है, एक्ने को कम करता है, ब्लेमिशेस जो होती है उन्हें भी कम करने में मदद करता है। इसमें भी कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है and it is also anti, uh, inflammatory. So here is the after effects. देख लीजिए कितना ज़्यादा स्किन ग्लो कर रहा है and it feels super hydrated.
So this is how I store my DIY cucumber gel and इसे मैं बस हल्के से फ्रिज के किसी कोने में रख देती हूँ। आराम से 4 डेज़ तक आप इसे स्टोर कर सकते हो एंड रेगुलर यूज़ करना। जो भी हम, अ, DIY skin care होता है, मैं हमेशा अपने वीडियोस में कहती हूँ कि इसे रात में यूज़ करो, अ, दिन में यूज़ कर कर आप बाहर जाओगे तो उसका इतना ज़्यादा इफेक्ट्स आपको नहीं मिलेगा। Rather than come back home, get rid of all the makeup, take a good shower, lather it all over your body, पैर पे, हाथ पे, इवन अंडर आर्म्स में आप इसे लगा सकते हो बिकॉज, uh, शेव करने के बाद, वैक्सीन करने के बाद वो एरिया बहुत ज़्यादा इरिटेटेड होता है, सो वहाँ लगा सकते हो। बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है ये, uh, ये जेल, सो आप आराम से इसे लगाकर सो सकते हो। And next day when you all will wake up, I am sure you all will feel कि आपकी स्किन इतनी ज़्यादा हाइड्रेटेड होगी and you will definitely love your the way your skin will look, the way your skin will feel. So definitely try this gel and इसके रिजल्ट्स आप मेरे साथ शेयर करना on my Instagram which is @thatflawesomegirl. Also अगर आपको थोड़ा सा भी कोई क्वेश्चन होगा रिलेटेड टू दिस, सो आप मुझे पिंग कर सकते हो ऑन Instagram और आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So guys, that was it for today's video. I hope आज का हमारा पहला एपिसोड ऑफ हैशटैग संडे स्किन केयर आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट डाउन कि आप, अ, और किस तरह के वीडियोस या किस तरह के स्किन केयर, अ, रूटीन, अ, मेरे चैनल पर देखना चाहते हो। I will definitely try to make it for you guys and, uh, मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में। Till then, dream it, believe it and achieve it.